सब्सक्राइब कीजिए Savvy Share Academy को और प्रेस कीजिए bell icon for more updates.
दोस्तों, जैसे कि मैंने कल कहा ही था कि आज मार्केट में दबाव रहेगा और वॉलेटाइल भी रहेगा। आज ये दोनों बात Sensex और निफ्टी ने दिखाया। कुल मिला के काफ़ी अच्छा खासा वॉलेटाइल भी था और बीच में ऊपर भी गया 100 पॉइंट, 150 पॉइंट, फिर नीचे आया, फिर नेगेटिव, फिर पॉजिटिव। पूरे दिन भर में मार्केट लगभग फ्लैट था, एकदम नीरस रूप में, और उसी के साथ साथ काफ़ी अच्छा खासा वॉलेटाइल भी था। और आप ही देखिए दोस्तों, Sensex का आज का क्लोजिंग 57,806, 90 पॉइंट डाउन। उसी तरह से निफ्टी 50 17,213, 19.65 पॉइंट डाउन। दोस्तों, इस तरह का भाव स्वभाव जो आप देख रहे हैं आज मार्केट में, ये लगभग कल भी जारी रहेगा दोस्तों। हाँ, कल भी मार्केट काफ़ी हाई वॉलेटाइल रहेगा, काफ़ी वॉलेटाइल रहेगा, क्योंकि कल एक्सपायरी है और एक्सपायरी के समय मार्केट में काफ़ी हद तक वॉलेटिलिटी रहती है। इसमें यह भी होता है दोस्तों कि पहले मार्केट काफ़ी नेगेटिव कर देता है, जैसे Sensex 300, 400, 500 पॉइंट गिरा दिया और फिर दोपहर के बाद उसको कवर कर लिए, फिर हो सकता है क्लोजिंग यही 100-200 पॉइंट डाउन में क्लोजिंग करे, या बाइंग फोर्स आ गया तो कुल मिला के पॉजिटिव ट्रेंड में भी क्लोजिंग दे सकता है। तो कुल मिला के दोस्तों कल का मार्केट 30 दिसंबर 2021 के हिसाब से कल मार्केट काफ़ी हाई वॉलेटाइल मोड पर रहेगा, नंबर वन। दूसरा ये भी है कि सेलिंग ज़्यादा भी आ सकता है मार्केट आवर्स के दौरान, क्योंकि एक और बात आपको तो जानकारी हो ही गई होगी कि खास करके आरबीआई का अभी आज ही एक रिपोर्ट आया है, जो ये रिपोर्ट ये बात को सिद्ध करता है कि कुल मिलाकर बैंकिंग सेक्टर पे आने वाला साल, खास करके ऐसा रिपोर्ट में मेंशन है, आरबीआई फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट में ये कहा गया है कि बैंक का जो gross NPA non performing assets है वो जंप हो सकता है 9.5% तक बाय सितंबर 2022। दोस्तों, ये एक न्यूज़ है ये, और न्यूज़ हो सकता है ऐसा मेंशन है, होगा ये नहीं मेंशन है। तो हो सकता वाली बात के कारण सेंटीमेंट नेगेटिव होगा, जिसके कारण बैंकिंग सेक्टर में भी बिकवाली आ सकती है ज़्यादा से ज़्यादा, इवन कल की तारीख में भी और आगे भी हो सकता है। फ्राइडे है, फ्राइडे आप जानते हैं कि last trading day of the year होगा, तो उस हिसाब से असर उस पर भी पड़ सकता है बैंकिंग सेक्टर पे कुछ ज़्यादा ही। तो ज़्यादा अगर बैंकिंग सेक्टर पे नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है तो उसका असर पूरे Sensex और निफ्टी पे भी पड़ेगा।
चलिए, जो है कल देखेंगे, यही सब होगा कल। हमें अपने आप को यहाँ पर मजबूत रखना है और जो अपनी क्वालिटी स्टॉक है उस पर अपना ध्यान होना चाहिए। अगर नीचे के रूप में अच्छा खासा कोई स्टॉक मिलता है तो हमें एक एक दो दो या लिमिटेड लेवल पे खरीदना चाहिए। ये तो मैं अपना निजी शब्द कह दिया दोस्तों। फिर भी यही है, कुल मिला के 30 दिसंबर 2021 के दिन मार्केट काफ़ी हाई वॉलेटाइल मोड पर है। सेलिंग प्रेशर भी ज़्यादा हो सकता है मार्केट ट्रेडिंग टाइम में और सेंटीमेंट नेगेटिव भी हो सकता है क्लोजिंग पर भी। अब ये डिपेंड करता है कि किस तरह से कल हैवी पुट हो रहा है या हैवी कॉल होगा फ्यूचर ऑप्शन में, ये हमें इंडिकेट करेगा मार्केट के क्लोजिंग आवर्स के दौरान। तो बस, तो मैं आपके नॉलेज के लिए यही कहूँगा कि आप स्टेबल रहिए। मार्केट तो इस तरह का भाव स्वभाव तो दिखाता ही है और हमें बस ये देखना चाहिए कि अवसर है और शुभ अवसर है तो हमें कुछ शेयर्स को जोड़ना चाहिए और बिल्कुल डरना नहीं है मार्केट से, कोई भी नेगेटिव सेंटीमेंट से। मेरा यही आपसे कहना है, एक निजी रूप से मैं आपको कह रहा हूँ दोस्तों। और दोस्तों खास करके मैं इस बात को बड़ी खुशी के साथ दोहरा रहा हूँ आज कि हमारा जो ग्रोथ ओरिएंटेड पेनी स्टॉक है दोस्तों, वो आज भी काफ़ी अच्छा खासा प्लस रहा और इस मार्केट में भी जब वॉलेटाइल था तो भी हमारा जो पेनी स्टॉक है वो भी बखूबी प्लस प्लस में ही रहा। उसी के साथ साथ प्लस पॉइंट पे हमारा कुछ जो खास करके मल्टीबैगर स्टॉक है वो भी बखूबी दोस्तों पॉजिटिव ट्रेंड में ही रहा। तो मैं यही कहूँगा दोस्तों कि आप इस दौरान या नए साल में आप प्लान कीजिए, क्योंकि मैं नए साल में कुछ खास घोषणा करने वाला हूँ जो आपके खास फायदे के लिए होगा। तो तो आगे की बात हो गई दोस्तों, बस एक और दो दिन इंतजार है और क्या कहें हम। तो ठीक है, तो बस इतना ही कहना था आपके नॉलेज के लिए। इससे संबंधित ग्रोथ ओरिएंटेड पेनी स्टॉक से संबंधित और मल्टीबैगर स्टॉक से संबंधित कोई भी आपको जानकारी चाहिए दोस्तों तो आप व्हाट्सएप में मैसेज कीजिए, आपको सारी जानकारी प्राप्त हो जाएगी। चलिए फिर मिलते हैं, फिर।